हेलो दोस्तों, कैसे हो? आई होप उम्मीद करता हूँ आप सब लोग आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं आपके लिए एक न्यूज़ लेकर आया हूँ जो पीसीए के रिगार्डिंग जो नया नोटिस जारी किया गया है। तो मैं इसकी ऑफिशियल साइट खोल देता हूँ। इन्होंने एक नया नोटिस जारी किया है, दस्तावेज सत्यापन हेतु अपॉइंटमेंट बुकिंग के संबंध में आवश्यक सूचना, यानी कि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की जो नया स्टूडेंट वेरिफिकेशन के लिए लखनऊ जाता था उसके बारे में इन्होंने नोटिस जारी किया है। तो देखते हैं, आगे बढ़ते हैं कि इन्होंने नोटिस में क्या जारी किया है। आवेदकों व पंजीकृत फार्मासिस्ट की सुविधा काउंसलिंग की विभिन्न ऑनलाइन सेवाओं के सापेक्ष दस्तावेज सत्यापन हेतु ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुकिंग के प्रावधान को काउंसलिंग द्वारा तत्काल प्रभाव से बंद किया जाता है। यानी इसका मतलब यह है कि जो आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के बाद अपॉइंटमेंट मिलती थी और वेरिफिकेशन के लिए आप जाते थे, तो उस सत्यापन को और ऑनलाइन अपॉइंटमेंट को पीसीआई द्वारा रद्द कर दिया गया है। आवेदन पत्र पूर्ण रूप से ऑनलाइन दर्ज करने के उपरांत काउंसलिंग आवेदन पत्र में अपलोड की गई जानकारी के आधार पर दस्तावेजों का सत्यापन करेंगे। इसका इसका सीधा सीधा मतलब निकल के आ रहा है, जो आपने ऑनलाइन दस्तावेज अपलोड किए हैं, जैसे कि marksheet, diploma, Aadhaar card, affidavit, training letter, इस सभी की इस सभी को ऑनलाइन वह दे, सभी दस्तावेजों को देखकर आपकी वेरिफिकेशन ऑटोमेटिक कर दिया जाएगा। आपको आवेदन की यथावत स्थिति आवेदनों को अपने लॉगिन के माध्यम से देख देख सकेंगे, जहां से आपने रजिस्टर्ड अपना रजिस्ट्रेशन कराया है उस पर आईडी पासवर्ड बनता है। अपना आईडी पासवर्ड लॉगिन करके अपना डैशबोर्ड चेक कर सकते हैं, वहाँ पर तुम्हें ऑटोमेटिक वेरिफिकेशन हो हो जाएगा। निम्न आवेदकों द्वारा दस्तावेज सत्यापन हेतु ऑनलाइन अपॉइंटमेंट बुक कर लिया गया था, जिनका अपॉइंटमेंट बुक था, जिन्होंने रजिस्ट्रेशन पहले किया था, क्योंकि ये सात तारीख का नोटिस आया हुआ है। काउंसलिंग द्वारा उनके अपॉइंटमेंट को तत्काल प्रभाव से रद्द किया गया है, रद्द किया जाता है। अब जो अपॉइंटमेंट जो जिसने ले रखे थे, जिस बच्चों के अपॉइंटमेंट थे, उन सबको बच्चों के अपॉइंटमेंट रद्द कर दिए गए हैं तथा उनका दस्तावेज सत्यापन काउंसलिंग द्वारा फर्स्ट कम फर्स्ट सर्विड आधार पर ऑनलाइन ही किया जाएगा। इनका मतलब यह है कि दस्तावेज जो सत्यापन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप लखनऊ जाते थे, वो अब वो वहाँ पर अब आपको जाना नहीं पड़ेगा। अब काउंसलिंग द्वारा पीसीआई द्वारा आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अपने आप वेरिफिकेशन हो जाएंगे। आपने जो दस्तावेज अपलोड कराए हैं, जैसे marksheet, diploma, Aadhaar card, photo, signature, ये सभी आपका मैं रिकॉर्ड देखकर वे ऑटोमेटिक आपका वेरिफिकेशन कर देंगे। अब आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। ये पीसीआई ने आपके रिगार्डिंग बहुत ही अच्छी न्यूज़ आपके लिए निकाली है, जो आपको बहुत ही फ़ायदेमंद होने वाला है। आवेदकों को अपेक्षित जानकारी भरने हेतु शुल्क जीएसटी का ऑनलाइन भुगतान करने के पश्चात ही आवेदन पूर्ण रूप से समझा जाएगा। आपकी जो फीस कटा करती थी 1550, अब गवर्नमेंट ने जीएसटी थ्रू अब उसको दो सौ उनासी रुपये और बढ़ाकर अट्ठारह सौ उनतीस रुपये कर दी है। तो कृपया करके अपनी जो पंद्रह सौ पचास की फ़ीस है वो अट्ठारह सौ उनतीस हो गई है। अब वो अट्ठारह सौ उनतीस जी एस टी समेत कट रही है। कृपया सभी अपनी ऑनलाइन पेमेंट कर दे, जिसकी रह गई है उसको पूर्ण करे। जो आवेदक पूर्ण रूप से जमा किए गए निस्तारण फ़र्स्ट कम और फ़र्स्ट सर्वर के आधार पर किया जाएगा। इन्होंने यह कहा कि जो पहले रजिस्ट्रेशन करेगा उसी के आधार पर, रजिस्ट्रेशन की डेट के आधार पर आपका वेरिफिकेशन कर दिया जाएगा। और इन्होंने एक और लाइन लिखी है कि भुगतान, ऑनलाइन भुगतान करने के पश्चात ही अपूर्ण रूप से जमा समझा जाएगा। अगर आप भुगतान नहीं करेंगे तो उसका कोई आवेदन का कोई वैल्यू नहीं रहेगी। भुगतान कर दिया जाए तभी वैल्यू बढ़ेगी। भुगतान के आधार पर ही आपका। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोगों को न्यूज़ अच्छी लगी होगी। Thank you.